ये है निउस रिपोर्टर नेटवर्क आप देख रहे हैं निउस रिपोर्टर लाइफ सोच आपकी आवाज हमारी नमस्कार मैं हूँ विपाश चापाल और आप देख रहे हैं निउस रिपोर्टर लाइफ शुरुवात करते हैं आज की हेडलाइन्स के साथ अंकिता मंदारी को लेकर परेटन मंतरी का बयान कहा जिस चेतर में अंकिता की हत्या हुई या उस चेतर में लगतार क्राइम बढ़ रहा है रक्षा मंतरी राजनाज सिंग सेना और आई टी बीपी के जवानों के साथ मनाएंगे विजय दश्मी और शार्दिय नवरातरी के शुव अफसर पर मुक्यमतरी धामी बीजेपी प्रदेश काराले में आयोजुद कारेक्रम में हुए शामिल अब समाशार विस्तार से परिटन मंतरी सत्पाल महराज ने अंकेता भंडारी हत्याकान के बाद एक बार फिर राजस्वु पुलिस को समाप्त रिजुल्ट रेगुलर पुलिस को भोगपुर छेत्र दिये जाने की पैरवी की है परिटन मंतरी सत्पाल महराज ने कहा कि उनके द्वारा भी विभागिये इस तर पर ऐसे अवैद रिजोर्ट और होटेल का विवरंट जमा करने के नर्देश दिये गए हैं जिसके द्वारा अवैद रूप से कारे किया जा रहा है परिटन मंतरी सद्पाल महराज ने कहा कि जिस छेतर में अंकिता भंडारी की हत्या हुई है उस छेतर में लगातार क्राइम बढ़ रहा है ऐसे में उस छेतर को राजस्व पुलिस से हटा कर रेगिलर पुलिस को दिया जाए जिससे छेतरी जंता को अपराद से निजात मिल सके हरीदवार में हुए 33 तरिये पंचायत चुनाव में भाजपा ने जोरदार प्रदर्शन कर कॉंग्रेस और बसपा के गड़ित को पूरी तरहां से बिगार दिया है वहीं अब इस मामले में राज्य में सियासत भी गर्मा गई है कॉंग्रेस ने बीजेपी पर सत्ता के दुरूपियों का आरोप लगाते हुए आज कोल हर जगर नाइक जांसी कार है ना और फिर कार है हमारे खरीद भरूप कर दिया है तो कॉंग्रेस के जितने जिनों नो तिखट दिनको दिया है वो बिखने वाले मलोग थे क्या कॉंग्रेस से लोगों टिकट देती कि जितने वाले हुँ नाज क्या सकता हूं कि बारती जन्ता पार्टी ने किशी व्यक्ति से कोई बाती देक जन्ता का प्रेसर उनके पर था बारती जन्ता पार्टी विकास करते हैं आप बारती जन्ता पर साथ दीजिए उसको आधार लेकर वर्ण हमासत दुड़े हैं कोई मोव बंगनी वा कॉंग से भारती जन्ता पार्टी धन्बल का उप्योग कर रही है सफफा का दुरूपयोग कर रही है इंकम के से इधी की दंकी दे लही है तो लोगों ने जा नहीं है जड़ा दंबा तरब जा रही है कौन आदमी किया हमारा तो कौपरेस का तो कोई आदमी नहीं किया जाए अधिकान समेंबर चार मेंबर जीत किया है चार किशार हमारे साथ है लेकिन भाज़पा निर्दलियों को दूसरे पसपा के लोगं को तमाम तरह की कि धंकी देकर अपनी तरब ले जा रहे है और किया गया है यह हमारा आरूप रक्षामत्री राजनाच सिंग उत्रखंड में चीन सीमा पर सित अगरेम चौकी पर सेना और आई टीपीप के जवानों के साथ विजयदश में मनाएंगे इस अफसर पर मैं सेना के शोसस्त्र पूजन कारेक्रम में भी हिस्सा लेंगे उनका बदिरिनाथ दर्शन का कारेक्रम भी है मुख्यमंत्री पुश्कुर सिंग धामी ने राजनाच सिंग के दौरे की पुश्ची की है उन्होंने बताया अपने दो दिवसी दौरे पर राजनाच मंगलवार को जौली ग्रांटे सित धहरदून एयरपोर्ट पर पहुचेंगे मुख्यमंत्री पुश्कुर सिंग धामी एयरपोर्ट पर उनका स्वागत करेंगी मुख्यमंत्री के निर्देश अनुसार स्टीय द्वारा जाच की जा रही है परन्तु काफी समय बीते जाने के कारण साथ अक्तूबर को 11 बजे परेड़ ग्रांट से लैंस्टरॉन चौक एसले हॉल होते हुए सचीवाले तक रेली का आयोजन करना प्रस्तावित है मैं वीडियो वीडियो में चैनी चातरा हूँ और आज ये प्रेस कांफरेंस करने का हमारा जो मकसद है कि हम अपनी बात मुख्यमंत्री जी से तक पहुचाना चाहते हैं कि सर हमने बहुत कड़ी महनत और पूरी इमानदारी से ये परिक्षा पास किया है और आज के दिन ये है कि हम लोगों कभी कहीं जाना पड़ रहा है कभी आज हमने प्रेस कांफरेंस किया है कभी हमें कहीं जाना पड़ रहा है इतनी कड़ी महनत और इमानदारी से परिक्ष पृष्ट रहेंगे सर, हमको लिखित में मुख्यमंतरी साब से आश्काशन चाहिए, कि वो हमें आश्काशन दे कि हमें सपत्पत्र के साथ नुक्ती दी जाए. सर हमने थी मैनल से परिक्षा पास किये प्राइविट सेक्टर का हाल अब देख रहे हैं अंकीता भंडारी का केस आप लोग के सामने अभी चल रहा है प्राइविट सेक्टर में हम लोग सुरुक्षित नहीं हैं इसलिए हमारी फैमिली भी अलाव नहीं करती है कि हमें प्राइबर सिक्टर में हम लोग जाएं। इसलिए हमने 3-4 साल की कड़ी मेहनर से सर इस परिक्षा को पास किया है। और हमें मुख्यमंत्री जी से यही निविदन है, हाज जोड़के मैं उन से निविदन करती हूँ कि सर हमारी बात सोनी हम आपके बेटे बेटिया है, नवरातरी का माहूल चल रहा है, हम आपकी छोटी बेहने हैं, हमें हमारी महनर का फल दीजिए, नहीं तो आगे कोई अंकीत हत्या कांड होता है, तो उसकी जिमिदारी कौन लेगा, बस मेरी यही मुख्यमंत्री जी से गोहा रहे हैं करमपरा के अनुरुप, आज रामไดविके दिन हावन कारेकरम आयोज़ुद करती है, उसी करम में पार्टी के प्रदेश को अगले में यह आयोज़ुद किया था, जिसमें मुख्यमंत्री दार्मी, पार्टी के वरेष्च, नेता और पार्टी कारेकरता भी संमलित होए आज राम नौमी का परो है और सभी कम्याओं का पूजन किया है मा भगवती का इसमरण किया है कि मा हम सब पर किरपा करें हगवान की हम सब पर किरपा हो हमारे राज्ये पर किरपा हो हर प्रकार से देगन बाधाएं सारे दोस दूर रहें परदेश की उत्रोतर प्रगती हो गत बड़े उन्नती बड़े और भगवान की हम सब पर किर्पा बनी रहे उसी के निमित आज यहां पर हवन पूजन किया गया है मैं सभी को आज राम नौमी परव की बहुत सुप्ताम नहीं देता हूं बहुत बढ़ा ही देता हूं नौम नौमी के दिन हमने अपनी संस्कृत की अनुसार लगी किया और कण्याओं का पूजन किया प्रदेश के नर्शुक्सांती बनी रहे एश्वरे बना रहे हैं इसके लिए हमने उत्राखंड की हैं सभी देवी देवताम का अश्वन करते हूं हवन में आवती दी है राश्वे आपी टीका करन अभियान के अंतरगत अब तक 218 करोड 80 लाग सेधिक कोविट टीके लगाए जा चुके हैं कर 3,444 लाग सेधिक टीके लगा गया गया इस जवरान 1,969 मरीजों की कोविट में पुष्ची हुई है जबकि 3,481 लोग स्वस्थ हुए हैं स्वस्थ सब्सक्राइब पीजे साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूले धन्यवाद